आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ So, hello student, जो जो हमाँ पास question अब ही है How much marble of 96.5% purity would be required to prepare 10 liter of carbon dioxide at STP when marble is acted upon by dihydrochloric acid तो हम लोग यहां क्या कर रहे हैं Marble मतलब CaCO3 उसकी reaction हम लोग HCl से करा रहे है तो यहां इस से जो product बनेगा तो क्या बनेगा CaCl 2 plus H2O plus CO2 gas निकलेगी बहार तो तो तेको जो CaCO3 उसका जो molar mass होता हो कितना होता है 100 gram 100 gram होता है और यहां यह equation जो है वो balance हम लोग पहले कर लेते हैं तो उसके रहे हम लोग यहां 2 डाल देंगे तो 2 SCL हो जाएगा तो बैलन्स होगी तो 100 gram से 22.4 liter gas निकलती है यह हम लोग यह कह सकते है 22.4 liter निकलती 100 gram से तो 22.4 liter 100 gram से निकलती है तो एक liter gas कितने से निकलेगी 100 upon 22.4 gram से और 10 liter जैसे हमें question दिया गया है तो वो किससे निकलेगी है तो 100 into 10 upon 22.4 तो यह आएगा 44.64 gram ठीक है CACO3 तो इतने gram CACO3 अगर 100 परसंट पे ओर हो तो इतने gram CACO3 से 10 liter CO2 निकलेगी बट हमें यह परसंट प्योटी कितने दी गई है 96.5 ठीक है तो हम लोग को 96.5 परसंट के साब से निकलना पड़ेगा कितना CACO3 चाहिए तो मालो एक्स चाहिए तो एक्स का 96.5 upon 100 कितना है मतलब अगर 100 परसंट होता तो X is equal to कितना हो जाता 44.64 बट हमारा पास 96.5 परसंट है इसलिए X का 96.5 है 44.64 तो X कितना हो जाएगा 44.64 into 100 upon 96.5 यह आ जाएगा 46.26 ग्राम्स तो 46.26 ग्राम्स तो 46.26 ग्राम्स विल बी ता राइट आंसर इतना हमें CACO3 चाहिए होगा फोर प्रोडक्शन ओप 10 लिटर ओप CO2 थैंक यू क्लासिक्स तो टुएल से लेके नीट IIT जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज राउनलोड करें डाउटने टाप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स 8444 चुपर